नमस्कार साथियों, Life Keeper चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, भगवान शिव अपने शरीर पर चिता की भस्म धारण करते हैं। आपने कभी सोचा है कि महादेव अपने शरीर पर भस्म ही क्यों लगाते हैं, और वह भी किसी लकड़ी की भस्म नहीं बल्कि चिता की भस्म ही क्यों लगाते हैं? आखिर भस्म लगाकर भगवान शिव क्या संदेश देते हैं? मित्रों, धार्मिक मान्यता के अनुसार भगवान शिव को मृत्यु का स्वामी माना गया है। उनके अनुसार शरीर नाशवर है और एक दिन जलकर भस्म में बदल जाएगा। जीवन के इसी पड़ाव का भगवान शिव सम्मान करते हैं और इस सम्मान को वो अपने शरीर पर भस्म लगाकर प्रकट करते हैं। साथ ही इससे हमें ये संदेश भी मिलता है कि हमें अपने इस शरीर पर घमंड नहीं करना चाहिए। एक दिन सुंदर से सुंदर व्यक्ति भी मृत्यु के बाद भस्म बन जाएगा। माना जाता है कि शव को जलाने के बाद बची हुई राख में उसके दुख, सुख, बुराई, अच्छाई भी भस्म हो जाती हैं। इसलिए चिता की भस्म को शिव पवित्र मानकर धारण करते हैं। इसीलिए कई साधु, अघोरी और सन्यासी अपने शरीर पर भस्म लगाते हैं। एक प्रचलित कथा के अनुसार भगवान शिव इसलिए भी अपने शरीर पर भस्म लगाते हैं क्योंकि एक बार जब भगवान शिव और माता सती को उनके पिता द्वारा यज्ञ के लिए निमंत्रण नहीं मिलने पर सती ने क्रोध में आकर खुद को अग्नि के हवाले कर दिया था, तो भगवान शिव उनका शव लेकर धरती से आकाश तक हर जगह घूमते रहे। भगवान विष्णु शिव जी की ये दशा देख नहीं पाए तो उन्होंने माता सती के शव को छूकर उसे भस्म में बदल दिया और इसके बाद शिवजी ने माता सती को याद कर वही राख अपने शरीर पर लगा ली। साथियों, कुछ लोग इसके पीछे वैज्ञानिक कारण भी मानते हैं। दरअसल विज्ञान के अनुसार भस्म हमारे शरीर के रोम छिद्रों को बंद कर देती है। भस्म को शरीर पर लगाने से गर्मी में गर्मी और सर्दी में सर्दी नहीं लगती है। इस तरह भस्म धारण करने वाले शिव यह संदेश भी देते हैं कि परिस्थितियों के अनुसार अपने आप को ढालना सबसे बड़ा गुण है। तो दोस्तों, इस प्रकार से भगवान शिव अपने शरीर पर चिता की राख लगाकर मृत्यु के स्वामी के रूप में भी जाने जाते हैं। दर्शकों, हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो जरूर पसंद आया होगा। कृपया अपना कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक, शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा दें ताकि जब भी चैनल पर नया वीडियो आए तो सर्वप्रथम आपको मिले। धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।